ऑरेंज अभी मार्केट में आ गया है तो मैं गई थी मार्केट और मुझे ऑरेंज दिखा तो मैं मार्केट से ऑरेंज ले आई और इससे मैंने सोचा कि आपके लिए एक मिठाई तैयार करें। तो मैंने इससे ऑरेंज बर्फ़ी बनाई है। ये बहुत ही लाजवाब और बहुत जल्दी बनकर ये रेडी होता है। मैंने अपने घर में जब बनाया, कब बना और कब ख़त्म हो गया पता ही नहीं चला। तो मैं आज वही रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा। मेरे किचन Rekha's Fresh Flavours में आपका स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी हम बनाना शुरू करते हैं। ऑरेंज बर्फ़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है चार संतरे। सबको पहले हमें छील लेना है, अच्छे से हमें सारे छिलके को निकाल देना है। अब इसके पीसेस कर लेने हैं और पीसेस के अंदर से सारे जो भी पल्प है उसको हमें निकाल लेना है और छिलके को अलग रखना है और पल्प को सारा निकाल कर इकट्ठा कर लेना है। दोस्तों, ये जो संतरे की बर्फ़ी हमने बनाई है ना, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। तो इसी तरह से हमें सारे पल्प को निकाल कर अलग कर लेना है। दोस्तों, मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में मेरे इस लिंक को शेयर कर दें ताकि उन तक भी मेरी अच्छी अच्छी रेसिपी पहुंच सके और वो भी मेरी रेसिपी को बनाकर एंजॉय कर सकें। और ये देखिए, हमने पल्प को सारा निकाल लिया था। अब इसको एक पैन में डालकर पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। जैसे ही पाँच मिनट हो जाएगा फिर हम डाल देंगे इसमें एक कप चीनी। वैसे चीनी की मात्रा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा बढ़ा सकते हैं। वैसे संतरा जो है थोड़ा खट्टा होता है तो आप चीनी कम ना करें तो ज़्यादा बेटर बनेगा ये। अब चीनी डालने के बाद 10 मिनट तक हमें इसको पकाना है। ये धीरे धीरे थोड़ा सा मीडियम आंच पर पकता जाएगा और इसकी जो चाशनी है वो गाढ़ी होती जाएगी। और ये देखिए थोड़ा गाढ़ा हो गया है तो इस स्टेज पर हमने डाल दिया है इसमें दो पिंच ऑरेंज कलर। इससे कलर बहुत ही सुंदर आ जाता है। आपके पास अगर ऑरेंज कलर नहीं है तो आप येलो भी डाल सकते हैं, येलो यानी फूड कलर डाल सकते हैं। इसके साथ ही डाल दिया है हमने इसमें एक कप डेसिकेटेड कोकोनट। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसको डालने के बाद दो से तीन मिनट तक हमें इसको भून लेना है। दो से तीन मिनट के बाद इसमें हमें डाल देना है एक कप मावा। अब मावा डालकर 10 मिनट तक हमें मीडियम फ्लेम पे इसको भूनना है। धीरे धीरे इसको भूनते रहेंगे तो इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आएगा और मावा जो है वो भी भून जाएगा अच्छे से। अब 10 मिनट हो गए हैं भूनते हुए। 10 मिनट के बाद हमें डाल देना है एक चम्मच घी। घी डालकर पाँच मिनट और भून लेंगे।
घी हमने देखिए इसमें बहुत ही कम यूज़ किया है क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें यूज़ नहीं होता है घी का, बस एक चम्मच घी में ये बनकर रेडी हो जाता है। और ये देखिए पाँच मिनट भुनने के बाद ये रेडी हो गया है। तो इसको हमें जमाना है, तो कोई भी ट्रे ले लें या फिर अगर आपके पास ट्रे नहीं है तो आप थाली में भी इसको जमा सकते हैं। आप थाली या ट्रे जिसमें भी जमा रहे हैं, पहले थाली या ट्रे को ग्रीस कर लें, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाएगा। अब उसमें ट्रांसफ़र कर लें और अच्छे से चारों तरफ बिल्कुल स्मूथ सा स्प्रेड कर दें। अब इसको रूम टेम्परेचर पे ही ठंडा करना है हमें, इसको छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। जैसे ही ठंडा हो जाएगा ऊपर से हम लगा देंगे सिल्वर वर्क। वैसे ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऊपर से ड्राई फ्रूट्स भी लगा सकते हैं। अब इसको मनचाहे शेप में कट कर लेंगे और हमारी बर्फी जो है वो बनकर रेडी हो गई है। है ना कितना आसान बनाना। अब आपको कभी भी मिठाई खाने का मन करे ना तो झटपट ये बना लीजिए घर में, ये बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। इसके लिए आपको मार्केट जाकर मिठाई खरीद के लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये देखिए बर्फ़ी जो है कितना शानदार बनकर रेडी हो गया है। ये जो बर्फ़ी है एकदम सॉफ्ट और अंदर से एकदम जूसी बनकर रेडी हो गया है। तो इस दिवाली आप भी इस मिठाई को बनाकर एंजॉय कीजिए और फिर मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, take care, happy Diwali.